हर शाम मिला करते हैं। आज फिर से बेहतरीन सवालों के साथ आ चुका हूं और ऑफ कोर्स लगातार हमें अपने नंबर्स को ग्रो करते हुए देखना है और इसके लिए लगातार बने रहना पड़ेगा इस बेहतरीन सेशन में। हर शाम सात बजे REASONING और आठ बजे मैथमेटिक्स, इस दोनों की ताबड़तोड़ अभ्यास चल रही है। आपको बस पार्टिसिपेट करना है और अपने उस टाइमर के इर्द गिर्द सवालों को सॉल्व करना है। मतलब टाइमर जितना भी समय लगाया गया हो उसके अंतर्गत सवालों को सॉल्व करने की कोशिश करें। आज का जो सेशन होगा इसमें हम क्लर्क के लेवल के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। कल हमने पीओ किया था तो आज क्लर्क, मतलब हर दिन ऑल्टरनेट चलते हुए हम लोग पीओ क्लर्क पीओ क्लर्क कर रहे हैं। क्योंकि ये एग्जामिनेशन का जो डिमांड है ना वो असली में रफ्तार है, क्योंकि सवाल जो इसमें पूछे जाते हैं उसकी उस, उसके लेवल बहुत ऊपर नहीं होते, लेकिन इस तरह का लेवल हुआ करता है कि सवाल क्लर्क में देखा है तो सारे सारे सवाल डुएबल होते हैं और पीओ में कुछ सवाल इस ऐसे होते हैं जो कि थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन अधिकतम सवाल वहां भी डुएबल होते हैं। मतलब सारा दारोमदार आपके स्पीड पे आता है। शुरुआत करते हैं और अभ्यास कितना बड़ा चीज है वो इससे बेहतर कौन बोल सकते हैं। ये कुछ शब्द पढ़िएगा, यहाँ पर क्या लिखा गया है। उसैन बोल्ट साहब ने कहा कि I trained four years to run only nine seconds and there are people who do not see results in two months and give up and leave. ये बहुत बड़ी बात कह दी उन्होंने। इससे हमें बहुत कुछ सीखना चाहिए। और अमूमन होता भी यही है कि स्टूडेंट्स भी, और दुनिया में सिर्फ स्टूडेंट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, बहुत हर एक सेगमेंट में लोग ऐसे हैं। सोचिए इनके जो जो नौ सेकंड का रेस होता है उस उसके लिए तैयारी करने के लिए इन्होंने चार साल तैयार किया खुद को, उसको जीतने के लिए, उसके लिए बेहतरीन कंपटीशन को जीतने के लिए नौ सेकंड का रेस है, चार साल तैयार किया। और आप इसका मतलब ये नहीं कह रहा हूं मैं कि आपने एक घंटे के लिए उतना साल लगाइए, ये कहना मतलब नहीं। इससे अर्थ जो निकालना है इस चीज़ से वो ये निकालना है कि अथक परिश्रम करना पड़ेगा। आप उस मेहनत को, उस प्रैक्टिस को ना कोई दायरा मत बनाइए, उसका खींच दीजिए पूरा। जो मैं बार बार कहता हूं ना कि मतलब एक बार तो टूटना पड़ता है इंसान को जीवन में, वही वाली बात है। मतलब टूटना मतलब टूट के मेहनत करना पड़ता है। टूटने का मतलब यहाँ पर टूट के मेहनत करने को है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज के सेशन समरी क्या क्या है, मतलब क्या क्या हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस पूरे सेशन में। तो हमारा स्क्वायर बेस्ड सिटिंग अरेंजमेंट का एक सवाल रहने वाला है, that means पांच सेट ऑफ क्वेश्चन। उसके बाद अल्फान्यूमेरिक सीरीज का तीन सवाल, लीनियर रो बेस्ड क्वेश्चन आपको दिखाई देगा एक सेट ऑफ, that means पांच सवाल, फ्लोर बेस्ड पजल पांच सवाल, डायरेक्शन डिस्टेंस के दो सवाल, चाइनीज कोडिंग के पांच सवाल, इनइक्वलिटीज के पांच सवाल और ईयर बेस्ड एक पजल नजर आएगा पांच सवाल। That means की कुल मिला के आपके पास बीस बीस का I think bifurcation दिख रहा है, बीस बीस नहीं ठीक है, मतलब आधा आधा करके बाइफर्केशन दिख रहा है आपको यहाँ पर। मुझे लगता है कि आप लोग तैयार भी हो चुके होंगे। सो एक बार अपने तरफ से वो चार कॉम्पोनेंट इकट्ठा कर लीजिए, दिमाग, कॉन्सेंट्रेशन, नोटबुक और पेन, और शुरुआत कीजिए प्रैक्टिस का। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और लगातार बने रहिएगा, क्योंकि भाई इस चैनल पे आपको आने से बस फायदा ये है कि अभ्यास आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी और अभ्यास की आवश्यकता सबसे अधिक होती है इस दुनिया में। और ये एप्लीकेशन जहाँ पर कॉन्सेप्चुअल नॉलेज से लेकर मिनी मॉक का भरमार लगा हुआ है, उसका इस्तेमाल करें आप। शुरुआत करते हैं। पहला सवाल स्क्रीन पे आने वाला है और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा बेसिक काम कर दीजिएगा, सेशन को फीस, सेशन की जो फीस है उसको भर दीजिएगा, मतलब लाइक कर लीजिएगा और दिल करे तो दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। शुरुआत करते हैं और पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला है। So get ready and try out to answer the question. ये रहा पहला सवाल और ये रहा उसका टाइमर, सॉरी टाइमर ये रहा। हिंदी लैंग्वेज भी आ चुका है, ट्राई आउट। डन। बहुत ही बेसिक सवाल है, मुझे लगता है कि ये सवाल बहुत कठिन तो नहीं होगा आपके लिए। शुरुआत किया जाए, चले आइए। सो आंसर्स मेरे पास आने शुरू हो चुके हैं, मैं सवाल को सॉल्व करना शुरू कर रहा हूँ। हिंदी लैंग्वेज हटा चुका हूँ और सवाल को सॉल्व करना शुरू कर रहा हूँ। पहला सवाल बेसिक सवाल, क्लर्क लेवल सवाल। सवाल में कहा गया है eight person and they are sitting around a square table and four of them are sitting at the four corners while uh, they are facing center, or you can say inside, and four of them are sitting at the middle of the table and uh, uh, facing outside. मतलब जो लोग कोने में बैठते हैं वो लोग अंदर की तरफ देख रहे हैं, तो इसको ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं आराम से। ये हमारा मान लो पहला स्क्वायर हमने लिया इस तरीके से। यहाँ के लोग हमारे कोने में बैठ रहे हैं और चार लोग हमारे साइड से बैठ रहे हैं और ये सभी लोग इनसाइड देखते हैं और ये लोग बाहर की ओर देख रहे हैं, मिडिल ऑफ द साइड्स बैठने वाले लोग। ठीक है, एक और प्रोजेक्शन ले लेते हैं, आवश्यकता पड़ेगी तो इस्तेमाल करेंगे। ये हमारे पास एक और स्क्वायर हो गया और इसमें भी हम लोगों ने यहाँ पे आठ लोगों को बिठा लिया है। जो लोग इनसाइड देख रहे हैं वो कोने में बैठ रहे हैं, जो लोग साइड्स पे बैठे हैं वो लोग सभी बाहर की ओर देख रहे हैं। ठीक है, दोनों आपको डायग्राम प्रॉपरली दिख रहा है। शुरुआत करते हैं। पहला क्लू हमारे पास आता है, कहता है भाई B sits third to the left of D. B जो है वो थर्ड लेफ्ट है किससे? डी से।
क्या हमें यहाँ से शुरुआत करना चाहिए? हम कहेंगे हाँ कर लो। B is third to the left of D, मतलब एक बार डी को आप यहाँ बिठा लीजिए और एक बार डी को यहाँ बिठा लीजिए, इससे अधिक थोड़ी हो सकता है कुछ। मतलब या तो डी आउटसाइड देखेगा या तो डी इनसाइड देखेगा, दो ही संभावनाएं हो सकती हैं। और B sits third to the left of D, that means कि इन this case क्योंकि साउथ देख रहा है ये, नहीं, मतलब बाहर देख रहा है मतलब साउथ देख रहा है, तो हमारा राइट साइड लेफ्ट हो जाएगा इसके लिए। तो B sits third to the left of D, that means gap of two के बाद बी यहाँ बैठ जाएगा। इस केस में हमारे पास बी यहाँ बैठेगा गैप ऑफ टू के साथ लेफ्ट हैंड साइड में। बोल रहा है H sits second to the left of B, B के सेकंड लेफ्ट में आपका एच बैठा हुआ है, बी के सेकंड लेफ्ट में आपका एच बैठा हुआ है, वेरी क्लियर। एंड uh, उसने बोला and G is third to the left of H, और एच के थर्ड लेफ्ट में आपका जी है, एच के थर्ड लेफ्ट में आपका जी है। बहुत आराम से सब कुछ कनेक्ट होता चला जा रहा है, कनेक्टिंग क्लू मिल रहे हैं आपको। आठ में से चार लोग दोनों ही संभावनाओं में बैठ चुके हैं, कोई तकलीफ वाली बात अब तक तो नहीं है। F is an immediate neighbour of D, बोला एफ जो है ना वो डी का पड़ोसी है, तो आपने एफ यहाँ रख दिया। एफ जो है वो डी का पड़ोसी है तो एफ यहाँ रख दिया। That mean दोनों ही सिचुएशन बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है, अब तक कोई कैंसिलेशन वाला पॉइंट नहीं मिला है, दोनों ही संभावनाओं का बिल्कुल प्रयोग हम कर पा रहे हैं, उपयोग कर पा रहे हैं आराम से। ए सिट्स थर्ड, अब यहाँ देखो बहुत अच्छा क्लू आया है कि A sits third to the left of the one, ये क्लू एक अच्छा क्लू पूरे सवाल में हम कह सकते हैं। A sits third to the left of the one who sits second to the left of F. हमारे पास ए तो नहीं है और ना ही ये पर्सन है जिसका नाम नहीं बताया गया है, पर्सन हमारे पास है तो कोई एफ है। तो एक काम करते हैं, one who is second to the left of F, इसको पहले ड्रॉ करते हैं। One who is second to the left of F, ये पर्सन होगा, और इसके आधार पर किसको ड्रॉ करना है, इसके आधार पर ये वन, वन जो है ना वो ये पर्सन है। उसने बोला A sits third to the left of the one, that means इसके थर्ड लेफ्ट में हमारा क्या होगा, ए होगा, ए यहाँ पे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। ई जो है उसने आगे कहा है E does not sit at the corner, E जो है वो कॉर्नर पर नहीं हो पाएगा, सॉरी ई जो है वो कॉर्नर पर नहीं हो पाएगा, E does not sit at the corner, that means कि हमारा जो है वो ई यहाँ नहीं होगा तो ई अल्टीमेटली यहाँ होगा। और बाद में कहता है कि भाई C sits immediate right of B, और सी जो है इमीडिएट राइट ऑफ बी है तो ये पॉसिबल नहीं, that means ये केस गया आपका। अब इसी में हमारे पास जो कहानी थी वो एफ वाली, उसको यहाँ लेके आएंगे। उसने कहा था one who sits second to the left of F, that means ये पर्सन यहाँ होगा। इसके A is third to the left of this person, that means A will be done here. अब हमारे पास ए जो होगा third to the left of this person हो चुका है। उसने कहा है कि भाई ई जो होगा कॉर्नर पर नहीं हो पाएगा, तो हमारा ई कहाँ हो जाएगा, ई हमारा यहाँ वही पर्सन हो जाएगा, ई आपका यही पर्सन हो जाएगा। और हमारा सी अल्टीमेटली जो मिसिंग एलिमेंट है उसको यहाँ पर दीजिएगा। और इसने कहा है कि C sits to the immediate right of B, B के इमीडिएट राइट में सी होगा और वो हो चुका है। सेकंड प्रोजेक्शन आपका सही आंसर हो चुका है। बहुत ही प्यारा सवाल है, डिस्कशन बहुत ही क्लियर रहा होगा, आपको प्रॉपरली समझ में आया होगा बात किस तरीके से। मतलब क्लर्क के लिहाज से एक नंबर सवाल मैं बोलूंगा, क्लर्क के लिहाज से एक नंबर टॉप क्लास क्वेश्चन मैं इसको काउंट करूंगा, because एक क्लू इसमें था ऐसा जो ट्विस्ट था, बाकी बहुत इजीली कनेक्ट हो रहा था। तो शुरुआती दौर में आपको ये समझ में आया कि अरे यार सवाल तो बहुत इजीली कनेक्ट हो रहा, मजा आ रहा, मजा आ रहा था, तो ये वाला क्लू आ गया। एक क्लू हल्का सा ट्विस्ट है, इसमें कुछ बच्चों को सीखने को मिला होगा और कुछ बच्चों के लिए I think ये कंफर्टेबल रहा होगा, लेकिन ज्यादातर बच्चों के लिए ये क्लू कंफर्टेबल नहीं हुआ करता है। तो अगर मैं आपसे बोलना चाहूँ कि इस सवाल में कंक्लूड करने को क्या है या कुछ अच्छा सीखने को क्या है, बोलूंगा ये वाला क्लू, जैसे मैंने जिस तरीके से मैंने इसको डिकोड किया कि A is third to the left of the one, नहीं इसको मैंने इसको पहले इंपॉर्टेंस नहीं दिया इस पार्ट को, मैंने इसको इंपॉर्टेंस दिया, one who is second to the left of F, because F हमारे पास मौजूद था, ये एलिमेंट वहां से हमने इस तरह से ऐसे नॉर्मली हमने काउंट कर लिया, उसके हिसाब से हमने ए ड्रॉ कर लिया।
I hope everybody is getting the idea. So आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल सेट हो चुका है आपका, आपने बहुत बेहतरीन आंसर किया है, बहुत बढ़िया। बहुत सारे बच्चों का तो एक मिनट के अंदर सवाल का आंसर आ चुका था, बहुत बढ़िया। शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं और सवाल नंबर छह से दस की बारी है। That means अब होगा rapid fire round. That means कि आपके सामने एक के बाद एक रफ्तार में सवाल आएंगे और आपको उस सवालों को बीस सेकंड के अंदर सवालों को सॉल्व करना है, मतलब बीस सेकंड ऑप्टिमम टाइम होगा। सवाल नंबर छह आपके स्क्रीन पे ये रहा और इसके लिए टाइमर शुरू करते हैं अब। Six timer quick, time up. वैसे मैं थोड़ा सा और समय दे देता हूँ because चार शब्द दिए गए हैं पहले सवाल में। बहुत बढ़िया सवाल है यार, ये क्लर्क लेवल सवाल तो नहीं बोलूंगा मैं इसको। एनीवेज चलो देखते हैं, <clears throat> आइए साथ में सॉल्व करते हैं सवाल को। बोला गया है which of the following can be. इस जगह पे थोड़ा सा ख्याल रखना है कि उन्होंने किस तरह का शब्द इस्तेमाल किया। इज बोला है कि can be बोला है कि मे बी बोला है, because can be may be का तो मतलब एक ही रहेगा, लेकिन इज का मतलब डिफरेंट हो जाता है। वास्तविक में यहाँ can be बोल दिया गया है, मतलब कि जो यहाँ पे कोड दिया गया है O P F U G B T A, इनमें से किसी न किसी शब्दों का जो आंसर है वो पॉसिबिलिटीज में जरूर होगा, तभी यहाँ पर can be करके सवाल पूछा है। चेक करते हैं। हमें जब भी जब भी मल्टीपल वर्ड्स या मल्टीपल कोड सवाल में हुआ करते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम उन चार में से मान लो चार दिया गया तो कोई ऐसा दो है क्या जो एक साथ दिखाई दे रहा हो, ऐसा कुछ ढूंढते हैं। तो हमें यहाँ पर नजर आएगा कि यार O P F U and एक साथ दिखा है हमें यहाँ पर, ओ पी एफ यू यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। और कुछ हमारे पास जीबी और जीबी हमारे पास दिख रहा है और टीए नहीं दिख रहा। टीए हमारे लिए नया कोड है। अब देखो टीए क्या है ना, बिल्कुल नया चीज है, because TA कहीं भी इस्तेमाल में लाया ही नहीं गया। टीए कहीं है क्या? टीए कहीं नहीं है। टीवाई है, टीए नहीं है। अगर टीए हमारे लिए नया कोड ही नया है, इसका मतलब इनमें से वो ऑप्शन तो पहले बाहर हो जाएगा, इसमें चारों के चारों शब्द जो है यहीं से उठाए हुए हैं। जो चारों के चारों शब्द यहाँ से उठाए हुए होंगे वो यहाँ से बाहर हो जाएगा। हम चेक करते हैं। Protest, rights, warning, peace. Protest warning हमारे पास है, uh, यहाँ पे हमारे पास पीस भी है और हमारे पास वार्निंग भी हो गया। राइट्स हमारे पास है कहीं पे, राइट्स हमारे पास, राइट्स हमारे पास, राइट्स भी हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए गया। स्टोन हमारे पास दिखाई दिया, बिल्कुल है। पीस, राइट्स, प्रिंसेस, प्रिंसेस हमारे पास क्या है? प्रिंसेस हमारे पास नया चीज़ है, तो प्रिंसेस वर्ड कहीं भी नजर आए, ये ऑप्शन हो सकता है। आगे देखते हैं। Rights, damage, farmer, law. Rights तो था ही, डैमेज हमारे पास कहीं है क्या? तो डैमेज हमारे पास, डैमेज भी हमारे पास है और फार्मर और लॉ भी हमारे पास दिख रहा है कहीं ना कहीं। That means ये हमारे पास ऑप्शन नहीं हो सकता। Border, rights, peace, lily. Lily हमारे पास कहीं है क्या? लिली हमारे पास, लिली हमारे पास नहीं है। देखो लिली हमारे पास नहीं है। देखो ये भी हमारे पास क्या है? लिली हमारे पास नया वर्ड है। लिली यहाँ नहीं है, लिली यहाँ कहीं नहीं है लिली। That means ये भी हमारे पास आंसर हो सकता है। Entry, peace, stone, warning. Entry हमारे पास है, पीस भी हमारे पास है, ये भी ऑप्शन नहीं हो पाएगा। That means या तो टू होगा या तो फोर होगा यार। देखो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सवाल है ये वाला। या तो टू होगा या तो फोर होगा। देखते हैं उसने कैसे कैसे यहाँ कंफर्मेशन दिया है। सो, uh, स्टोन पीस राइट्स हमें चेक करना पड़ेगा यहाँ पर। <clears throat> देखो राइट्स और पीस यहाँ भी है, राइट्स और पीस यहाँ भी है, तो हमें कोशिश करनी है स्टोन या फिर बॉर्डर का कोड निकालने का, उससे ही हमारा आंसर निकल गया इसको प्रिंसेस या फिर यहाँ पे हम यहाँ पे लिली लिखें वो चलेगा, बिकॉज टी किसी का भी कोड हो सकता है इसमें, तो इस पर ध्यान नहीं देना अपने को, इस पर ध्यान नहीं देना, हमें स्टोन और बॉर्डर पर ध्यान देना। इसी दो शब्द का हमें कोड निकालना चाहिए यहाँ से। बहुत बढ़िया सवाल है ये वाला। स्टोन हमारे पास कहाँ पे नजर आया, या फिर बॉर्डर देख लेते हैं। बॉर्डर हमारे पास यहाँ पर है और यहाँ पर है, और कहीं है क्या बॉर्डर? और हमारे पास कहीं नहीं है। इन दोनों ही केस में हमारे पास कोई ऐसा शब्द जो दोनों में ही कॉमन है, प्रोटेस्ट यहाँ नहीं है, फार्मर यहाँ पर है, और हमारे पास लेकिन फार्मर कहीं और भी हटा दो इसको, एंट्री हमारे पास यहाँ नहीं है, ठीक है, मतलब ये हमारा इसका एग्जैक्ट आंसर पॉसिबल है। दैट मीन्स एग्जैक्ट आंसर क्या पॉसिबल है यहाँ पर, तो दोनों में ही कॉमन हमारे पास जो है वो है आपका एलपी, एलपी हमारे लेकिन कहीं और भी है, एलपी कहीं और भी है, और हमारे पास दोनों में कॉमन क्या है, तो हमने कहा दोनों में कॉमन हमारे पास एफ यू है, लेकिन एफ यू भी कहीं और नहीं, एफ यू हमारे पास होगा, तो हमारे पास एफ यू कहीं है क्या, एफ यू इसमें है, that means correct answer will be आपका option number two, that is stone, sorry border. हमने बॉर्डर को चेक कर रहे थे हम लोग ना, तो बॉर्डर यहाँ पे मार्क करेंगे अपन, option number four is the correct answer. भाई this question will take your thirty seconds minimum, मतलब बहुत रफ्तार में आप ऑब्जर्व कर रहे हो तो, मतलब आपको बोलना नहीं है, डिस्कस नहीं करना, समझाना नहीं, तो भी तीस सेकंड कंसंट्रेशन के साथ कम से कम खर्च कराएगा ये सवाल, बिकॉज चार शब्द थे। आप बहुत अच्छे अप्रोच से भी चलेंगे तो आपको यहाँ पर थर्टी सेकंड लगेगा, खर्च करेंगे आप इस सवाल में, ठीक है ना। एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेते हैं। स्टोन का कोड क्या हमारे पास दिख रहा है, स्टोन यहाँ पर है, स्टोन और कहीं नहीं है। स्टोन जो हमारे पास वर्ड है, स्टोन और कहीं नजर नहीं आ रहा है, दैट मीन स्टोन एक ही बार नजर आ रहा है, लॉ कहीं और भी है, डैमेज हमारे पास एक ही बार नजर आया है, दैट मीन स्टोन या डैमेज हमारे पास जो होगा वो एक ही बार होगा, उसका कोड आई थिंक वो होगा एल ओ और एक्स जेड, है ना, एल ओ और एक्स जेड तुम्हारे पास है नहीं इसमें। Correct answer will be option number four, that is border. ठीक है, सबका आंसर सही है, बढ़िया है। आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया सवाल था, टाइम कंज्यूमिंग सवाल था ये वाला। सवाल नंबर सेवन आपके स्क्रीन पे है, देखो ये सवाल ईजी हो जाएगा सभी के लिए। सवाल नंबर सेवन आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है, क्विक जल्दी से। अब देखो इस सवाल के लिए आपको पिछले सवाल में जितना ज्यादा समय खर्च करेंगे आप उसके उससे मतलब बहुत ज्यादा कम समय यहाँ खर्च करना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ सिंपली बोला गया है which of the following is the code for entry. Entry हमारे पास फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है, थर्ड में है, थर्ड में यहाँ दिख रहा है, दैट मींस फर्स्ट और थर्ड में है, फर्स्ट और थर्ड में कुछ कॉमन और नजर नहीं आ रहा हमें, कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमारा आइदर लेके चला जाए, और आइदर हो भी नहीं सकता बिकॉज ऑप्शन सारे सारे यहाँ पे डेफिनेट तौर पे हैं, तो आइदर के बारे में विचार करना मतलब बैल बुद्धि का परिचय देना। सिंपली यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, फर्स्ट और फोर्थ में कॉमन क्या है, तो जेके यहाँ कॉमन दिख रहा है, option number two is the correct answer for this question. सबका आंसर परफेक्ट चल रहा है, बहुत बढ़िया। इस सवाल में देखो सबका रिफ्लेक्शन बहुत तेज आया है। सवाल नंबर आठ आपके स्क्रीन पर है, जहां पर राइट्स, फार्मर एंड प्रोटेस्ट, ये तीन शब्द दिया गया है, बोला गया वो how is right farmer protest is written in the same in in this code language. और हमारे पास चार विकल्प जो है डेफिनेट दिख रहा है, एक नन ऑफ दिस दिख रहा है। राइट्स और फार्मर हमारे पास, फार्मर जो वर्ड है ना वो हमारे पास तीन जगह दिखाई दिया है, वो क्या है उसके हमारे पास फर्स्ट सेकंड और फोर्थ में। फर्स्ट सेकंड फोर्थ का मतलब है कॉमन क्या हमारे पास दिख रहा है यहाँ पर, तो हमारे पास कॉमन है एलपी, एलपी हमारे पास तो होना चाहिए भाई साहब, एलपी नहीं है, एलपी है, एलपी नहीं है, मतलब टू और थ्री में कुछ हो सकता है। आ, हम देख लेते हैं, एलपी यहाँ, एलपी यहाँ भी है। उसने बोला है उसके बाद राइट्स, राइट्स हमारे पास फर्स्ट में नहीं सेकंड में है, और सेकंड में ही है सिर्फ। और हमारे पास क्या है भाई, फार्मर, फार्मर का तो हो गया हमारा ना, फार्मर हो गया। देन हमारे पास प्रोटेस्ट वर्ड है, प्रोटेस्ट वर्ड हमारे पास यहाँ पर है और सिर्फ फर्स्ट में ही है, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास हो जाएगा, उसके साथ ओपी हो सकता है क्या, प्रोटेस्ट हमारे पास सिर्फ वहीं पे है, लेकिन ओपी हमारे सेकंड में भी है। It will be I think entry का निकाल चुके हैं हम लोग, तो I think it will be V, V हमारे पास दोनों जगह पे। देन प्रोटेस्ट का तो भाई दोनों कहानी में दोनों जगह पे हमारे पास है, ठीक है बच्चा। हमारे पास F U O P. So what is the code for rights? Rights हमारे पास सिर्फ और सिर्फ सेकंड uh, सेंटेंस में है और उसका करेक्ट आंसर विल बी वहाँ ओपी भी है, एफ यू भी है। So none of this mark करना पड़ेगा आई थिंक हमें यहाँ पर, जस्ट बिकॉज कि हमारे पास यहाँ पर एफ यू और ओपी दोनों ही हैं और राइट्स हमारे पास सिर्फ यहाँ पर है, और कोई एक ऐसा वर्ड जो कहीं और नहीं है वो है वार्निंग। और दो चीजें यहाँ पर नजर आ रही हैं और दोनों के दोनों यहाँ पर नजर आ रही हैं, ओपी और F U. That means correct answer will be option number five, that is none of this, ठीक है ना। आई थिंक सबका आंसर सेम आया होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर नौ आपके स्क्रीन पे है और इसका समय शुरू करते हैं। This question is quite good, मतलब छोटा सवाल, मतलब एक वर्ड है लेकिन <clears throat> ऑप्शन का प्रेजेंटेशन यहाँ पे काफी आपके लिए इजी कर देगा चीजों को। बोला which of the following is the code for damage, और डैमेज ऐसा वर्ड है जो हमारे इस पास सिर्फ दिखाई दे रहा है फोर्थ सेंटेंस में और कहीं नजर नहीं आ रहा है। जब भी कोई एक ऐसा वर्ड जो एक ही सेंटेंस में नजर आता है उस पर हम तुरंत बोलते हैं कि भाई काम करो उसी सेंटेंस में चेक करो कि और कोई ऐसा वर्ड है क्या। हमने कहा डैमेज के साथ हमारे पास स्टोन भी ऐसा वर्ड है जो इसी सिर्फ इसी सेंटेंस में है। इसका मतलब क्लियर है कि इसका आंसर जो होगा वो आइदर में ही पॉसिबल होगा, और आइदर में पॉसिबल हो तो एग्जैक्ट आंसर कैसे दे पाएंगे। Option number four is the correct answer without finding out the exact code for damage, because यहाँ पर इन्होंने बोला है which of the following is the code for damage. संभावना की कोई बात नहीं की गई है, चार विकल्प यहाँ संभावना में है, एक आइदर और में है। नन ऑफ these होता तो हम चेक करने जरूर जाते हैं कि भाई डैमेज का कोड क्या है, लेकिन यहाँ पर हम चेक करने की आवश्यकता नहीं। ऑप्शन नंबर ए और ई कह सकते हैं, एक्स जेड और एल ओ। झलक मारिएगा तो ऑफकोर्स एक्स एक्स जेड और एल ओ उस ऑप्शन में दिखाई देगा। सवाल नंबर दस आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन करते हैं क्विक, टाइम अप। एक बहुत ही मासूम कोड दिया गया आपके सामने, कहा गया कि बताओ टीवाई का कोड क्या होगा। हमने कहा भाई TY we can see only in the नहीं, only in the fourth sentence and third sentence, last third sentence, second last sentence actually. तो हम यहाँ पर बोलेंगे टी वाई हमारे पास यहाँ पर और यहाँ पर है और कहीं तो नजर नहीं आया। कॉमन क्या है इन दोनों वर्ड में, दोनों सेंटेंस में? तो हमने कहा दोनों में हमारे पास कॉमन जो है वो है लॉ, और कुछ तो कॉमन नहीं दिख रहा। बाकी हमारे पास लॉ एक ऐसा वर्ड है जो दोनों में ही है, तो हम बोलेंगे option number one is the correct answer, very simply. मतलब बहुत ही मासूमियत से आपको ये सवाल आंसर देता है आपको, right. I hope you got the idea. दस सवाल समाप्त हो चुके हैं। मुझे लगता है कि आपकी तरफ से इन दस सवालों के एक बार स्कोर यहाँ पे आपके कमेंट बॉक्स में नजर आना चाहिए। कितने स्कोर हुए हैं आपके, जल्दी से बताइए प्लीज फटाफट। ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि अभी इस वक्त दरकार है कि आप लाइव और लाइक की संख्या बराबर कर दें एक बार। और दूसरी बात और एक और थोड़ा सा शेयर करें, बिकॉज मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा आज you know उम्मीदें मेरी भी थोड़ी ज़्यादा होती हैं, तो और सबका होना भी चाहिए, आपके ऐसे स्कोर बढ़ते रहना चाहिए, हमें वैसे यहाँ पे लाइव व्यूअर बढ़ते बढ़ते रहने चाहिए, और आवश्यकता इसी चीज़ की होती है हर तरफ से। अगर आप अपने काम में डेवलपमेंट्स नहीं देख पा रहे हैं, ग्रोथ नहीं देख पा रहे हैं, तो फिर वो काम आई थिंक किसी काम का नहीं होगा। <laughs> शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं, सवाल पे चलते हैं। हाँ, इस बात को बहुत दिल पे नहीं लेना है, लेकिन लेना है, ठीक है। दिल करे तभी शेयर करना है, हवा में नहीं करना है। और लाइक क्लिक कर देना, राइट। लाइक तो आपके लिए कुछ नहीं करना, बस ऐसे जाके क्लिक करना है। There is no monetary loss और एनीथिंग लाइक that, simply. चलिए सवाल नंबर इलेवन पे चलते हैं। सवाल नंबर इलेवन टू फिफ्टीन आपके स्क्रीन पे है। टाइमर ऑन करते हैं, हिंदी लैंग्वेज भी आ चुका है, टाइमर भी ऑन कर दिए, जल्दी से क्विक। मंथ बेस्ड पजल है भाई साहब, बहुत ईजी। एक मिनट का सवाल है, एक मिनट का। वेरी गुड, आंसर आना चालू हो चुका है। देखो होता क्या है, जब भी हम आ, सवाल सॉल्व करते हैं, मंथ बेस्ड पजल को जब हम सॉल्व करते हैं, सब लोग साथ में सॉल्व करना चाहिए। जिन बच्चों ने सॉल्व नहीं किया है, अभी वीडियो को आप पीछे ले आके हिंदी वाला हटा चुका हूँ, तो आप सॉल्व कर लीजिएगा। लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज जब भी month based puzzle, day based puzzle ऐसे वाले सवाल आते हैं तो ये बहुत ही क्लियर होता है। फ्लोर बेस्ड पजल तो पता होता है कि हाँ भाई मुझे चीज़ों को यहाँ फिक्स करना है, तो it's very clear that we need to fix the मंथ ईयर, हमारे पास मंथ क्या क्या है, March, April, continuously I think, May, June, July, August, September, सात महीने हुए तो आठवां भी कर लेते हैं, और ये है आपका अक्टूबर। कंटिन्यूअस मंथ हमारे पास है। जब भी आप मंथ बेस्ड पजल को सॉल्व करते हो एक बात का ख्याल रखिएगा कि यहाँ पर सिंपली क्या करना है आपको, ये आपका जैसे हमारे पास थर्टी वन वाले महीने या थर्टी वाले को आप क्या करो, यहाँ पर ऐसे इंडिकेट कर दिया करो, थर्टी वाले को इंडिकेट कर दिया, संख्या कम है उनकी, तो उसको इंडिकेट करने से फायदा क्या होगा कि आपको अब मतलब दिक्कत नहीं होगा थर्टी वन वाले को या थर्टी को फाइंड आउट करने में, किसी एक को इंडिकेट कर दिया। सब में जाके बहुत सारे मासूम बच्चे क्या करते हैं, ठीक है तो मार्च है तो मार्च हो गया थर्टी वन, ठीक है अप्रैल हो गया तीस, अरे इतना ब्रैकेट क्यों बना रहे हो भाई साहब, इतना एक तो पता ही है आपको सब कुछ, इतने साल से इसी के आधार पर जी रहे हो सब, है इसका बर्थडे उसका बर्थडे, <laughs> ठीक है ना, याद भी रखते हो अलग अलग बर्थडे, तो फिर ध्यान रखना है कि ऐसे इसको स्टार मार्क कर दीजिए, न्यूनतम वाले को अप्रोच लगा दीजिए वहां पे। सवाल पे आते हैं, कह रहा है पहला क्लू भाई, S goes in in a month having thirty one days, S जो है वो उस महीने में जाता है इसमें इकतीस दिन है, तो भाई एस के लिए बहुत जगह बचते हैं यहाँ पर, S S S S S, चार जगह है एक्चुअली में, चार को लेके क्या हम एस को लेके चार सिचुएशन ड्रॉ करेंगे, देख लेते हैं। हम मान लो एस को यहाँ ड्रॉ करते हैं बिकॉज टॉप पे रख सकते हैं, हम एस को यहाँ भी ड्रॉ कर सकते हैं, आपको लग रहा है सर एस को यहाँ भी ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ ड्रॉ करेंगे तो तकलीफ हो सकती है क्या, नहीं, यहाँ भी ड्रॉ कर लेते हैं। बहुत सारे सिचुएशन बनेंगे यार, मतलब कि पांच सिचुएशन बनेंगे, चार नहीं पांच, तो एक काम करता हूँ वेट करते हैं, मतलब ऐसे तो बनाते बनाते बहुत टाइम लग जाएगा, देखते हैं कुछ और सपोर्ट हमारे पास है क्या। सो, उसने कहा है three person go for party in between R and S, R और एस के मध्य में आ, तीन लोग हैं, उसमें से एक और बात कह दिया इन्होंने, क्योंकि इसका फ्लिप भी पॉसिबल हो जाएगा फिर तो। P goes for a party immediately before T, P जो है वो टी के ठीक पहले जाएगा, but not in the month having thirty one days. But किसके लिए काम करेगा, बट किसके लिए काम कर रहा है, but not in the month having thirty one days, that means कि P goes to the market, sorry P goes to the party immediately before T, T से ठीक पहले जाएगा, बट पी जो है वो थर्टी वन वाले में नहीं रहेगा, ये थर्टी वन में नहीं रहेगा। चलो ठीक है, अच्छी बात है। Now only two person go go for party between W and Q, T T goes before, T goes in a month before S, ठीक है ठीक है ठीक है, W goes before S, चलो ठीक है, एक काम करते हैं हम यहाँ पर एस, अब सोचो यहाँ पर एक बात, जब हमने उसने कह दिया था कि S goes in a month of thirty one days और एस से पहले कौन कौन लोग हैं, इस बात का ख्याल रख लीजिएगा आप। यहाँ पर दो चीजें हमें मिल चुकी हैं, डब्ल्यू गोज बिफोर एस, मतलब एस हम टॉप पे रख नहीं सकते। यहाँ पर भी एक कहानी थी कि आपके पास यहाँ पे एक और पॉइंट था आपके पास, जिसमें कहा गया कि ये वाला पॉइंट कि T goes in a month before S, T भी जो है वो एस से पहले जाएगा। तो हमारे पास ये तो कंफर्म है कि भाई एस को आप यहाँ बहुत रखना चाहते हो तो एस को यहाँ रख सकते हो आप, तो एक सिचुएशन बन गया ये वाला, दूसरा ये बन गया आपका, लेकिन एस को यहाँ मार्च में नहीं रिप्लेस कर सकते आप, तो दूसरा प्रोजेक्शन हो गया आपका, ठीक है।
बाकी हमारे पास जो है वो एस को आप यहाँ भी प्लॉट कर सकते हैं और एस को आप यहाँ भी लेके आ सकते हैं। ये चार सिचुएशन अगर मन में आ रहा है तो ड्रॉ कर सकते हो आप, बहुत तकलीफ नहीं होगा इसमें, ठीक है ना। T goes in a month before S का मतलब है, और टी जो हमारे पास है उससे पहले हमारे पास पी भी होना चाहिए, तो ये भी सिचुएशन कैरी नहीं हो पाएगा, कट कर दीजिए इसको आप। कह रहा है T goes in a month before S, because अब देखो क्या मैं क्यों कट किया इसको, बिकॉज एस से पहले टी भी रखना है, because T goes in a month before S, S से पहले टी रखना भी है, तो पी और टी यहाँ रखना पड़ेगा। अगर पी और टी यहाँ भर दोगे, बिकॉज ये तो कंटिन्यूअस थे, ये भर दोगे आप यहाँ पर तो डब्ल्यू कहाँ रखने जाओगे आप, because W goes before S बोल दिया गया है, तो ये हमारा प्रोजेक्शन पहले ही कट चुका है, मतलब ये हम कट चुका कट कर चुके हैं आराम से। इसके बारे में बात करते हैं। पी और टी के बारे में बात किया गया कि पी और टी इस तरीके से होगा, अगर पी और टी यहाँ रखोगे आप तो, तो ठीक है, अदरवाइज पी और टी यहाँ भी प्लेस कर सकते हो ताकि डब्ल्यू को भी आप प्लेस कर सको। चलो ठीक है, और देखते हैं क्या बोला उसने। डब्ल्यू को लेकर कोई कहानी हमारे पास कि only two person go between W and Q, ठीक है, एस के पहले डब्ल्यू रखना है और डब्ल्यू और क्यू में दो लोग हमारे पास होंगे, तो आई थिंक डब्ल्यू को लेके हम डब्ल्यू और क्यू में दो लोग होंगे, तो डब्ल्यू अगर हम यहाँ प्लेस करते हैं, डब्ल्यू अगर हम यहाँ प्लेस करते हैं तो हमारे पास डब्ल्यू और क्यू में नीचे आ सकते हैं। चलो ठीक है, हमने पी और टी यहाँ प्लेस किया, डब्ल्यू हमने यहाँ प्लेस किया ताकि डब्ल्यू के हिसाब से क्यू यहाँ प्लेस कर सकें। ठीक है, आगे देखते हैं। Only one person between U and V, U और वी के मध्य में हमारे पास एक लोग प्लॉट कर ही नहीं पाएंगे, ये केस आ गया आपका केस बाहर, ठीक है ना। Only two person goes between W and Q हो चुका था, लेकिन ये सिचुएशन क्लियर नहीं है। पी हमारा इकतीस वाला महीने में होना चाहिए नहीं होना चाहिए। अच्छा अच्छा एक मिनट एक मिनट, हम लोगों ने गलती करी है। देखो मैंने यहाँ पे क्रॉस नहीं किया, इसलिए मैं क्या कंक्लूड कर रहा हूँ इसको कि पी जो है इकतीस वाले महीने में होना चाहिए, <clears throat> पी जो है ना इकतीस वाले महीने में नहीं होना चाहिए, ये कहानी थी। फिर तो हम डब्ल्यू और क्यू को सेट कर सकते हैं, सॉरी फॉर दैट. हमारा ये तो है ना पी जो है ना इकतीस वाले महीने में नहीं होना चाहिए, तो तीस में होना चाहिए। फिर तो पी और टी अगर यहाँ भरते हो आप तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, हम डब्ल्यू को यहाँ प्लेस कर सकते हैं और डब्ल्यू के हिसाब से क्यू यहाँ प्लेस कर सकते हैं, डब्ल्यू यहाँ प्लेस करने के बाद क्यू यहाँ प्लेस कर सकते हैं। मैंने ये बात इसलिए बोला बिकॉज हमारे पास ना आगे एक क्लू दिखाई दे रहा है, इसमें बताया गया only one person between U and V, और यू और वी के लिए हमारे पास जगह बच जाएगा, और हमारे पास कोई कहानी है जिसमें हम क्लियर कर सकते हैं कोई चीज़, तो U does not go after Q, U जो है वो क्यू के बाद नहीं जाएगा, क्यू के बाद नहीं जाएगा। दैट मीन्स हमारे पास ये एक सिचुएशन क्लियर है कि हम डब्ल्यू और क्यू वाला कहानी में हम डब्ल्यू को यहाँ प्लेस करेंगे, उसके हिसाब से हमारा जो होगा दो जगह छोड़ के क्यू यहाँ पे आएगा, और क्यू से पहले ही अगर हमारा यू होगा तो U does not go after Q, that means U will be here and Q will be here. बचा हुआ एलिमेंट यहाँ भर दीजिए, इसी में आपका आंसर मिल जाएगा आपको, जो भी बचा हुआ एलिमेंट आपको दिख रहा है। ठीक है, <clears throat> आई थिंक सबका आंसर आ गया होगा। पी टी डब्ल्यू सब कुछ हो चुका है, बचा हुआ एलिमेंट कौन है यहाँ पे, एक मिसिंग एलिमेंट देख लीजिए कौन है आपका। अच्छा three percent between R N S भी था ना, वही मैं मिस कर रहा हूँ तब से, तो मैं कह रहा हूँ पहला ही क्लू जो था वो मिस हो गया था, उसके आधार पे हम लोग थोड़ा स्लो हो गए थे। अच्छा, हम एस को प्लॉट करने के बाद हमने आर को रखा ही नहीं था, अदरवाइज तो और क्लियर हो जाता, फिर आपका यहीं पे आंसर मिल गया। आज एस यहाँ पर है, तीन जगह छोड़ के आप आर भी यहाँ रखने वाले थे, एस यहाँ पर है तो यहाँ पर रखते आप तो और भी थोड़ा सा जल्दी होता सवाल।
प्रोजेक्शन सवाल में था, लेकिन ये बढ़िया सवाल था, बहुत बढ़िया नहीं बोलूँगा मैं, लेकिन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था सवाल में, बहुत ही कनेक्टिंग क्लू नहीं था, आपको ढूंढना पड़ता है। जैसे एस को लेकर बहुत सारे प्रोजेक्शन बन रहे थे, कंक्लूजन अगर निकालना चाहिए इस सवाल के डिस्कशन के बाद तो क्या निकाल सकते हैं कि एस के हिसाब से ना, S goes in a month having 31 days, तो 31 डेज से पाँच सिचुएशन बनेंगे, रिड्यूस करेंगे अपन यहाँ पर, तो भाई इस क्लू से रिड्यूस तो नहीं हो पाएगा बिकॉज हर जगह हर सिचुएशन से आपका तीन जगह छोड़ के आर रखने का जगह था। हमने आगे ढूंढा कि एस को लेके और कौन कौन से क्लू है, तो यहाँ पर नजर आया एस को लेके क्लू, यहाँ नजर आया, इससे हमने प्रोजेक्शन को रिड्यूस किया और फिर सवाल आराम से सॉल्व हो गया आपका। ठीक है, क्लियर है बात? ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर ग्यारह से पंद्रह, दैट मींस एक अच्छा सा एक स्मार्ट क्वेश्चन बोलूँगा मैं इसको, अच्छा सवाल बोलूँगा, छोटा लेकिन अच्छा सवाल। इस सवाल के बाद बारी है फिर से एक रैपिड फायर राउंड की, देखते हैं अगला सवाल किस तरीके का है और कैसे उसको रौंदा जाए। सवाल नंबर सोलह आपके स्क्रीन पे आ रहे हैं, लेकिन लाइव और लाइव की संख्या बराबर करते रहिएगा। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सोलह आपके स्क्रीन पे ये रहा और इसके लिए टाइमर स्टार्ट करते हैं। Twenty second timer is on, inequalities का क्वेश्चन है, फटाफट। बहुत बढ़िया आते देखते हैं यहाँ पर एम से एस कंपेयर करना है और ध्यान रखिएगा कि अगर हम इससे हमारे पास यहाँ पे बिना कॉमा का सवाल है, आरआरबी के एग्जामिनेशन में सबसे अधिक यही ऑब्जर्व किया जाता है कि विदाउट कॉमा वाला इनइक्वलिटीज का सवाल ऑब्जर्व किया जाता है। हमें एम से एस कंपेयर करना होता है, एम यहाँ पर एस यहाँ पर, पहला सही। कैसे किया सर आपने इतना जल्दी? बस बिकॉज कि हमारा कंसंट्रेशन सिर्फ एम और एस के बीच वाले सिंबल्स पे है। सभी सिंबल्स का दिशा एक, सबसे बड़ा सिंबल हमारा डेफिनेट सिंबल हुआ करता है, अगर एक ही दिशा का है तो हमारे पास less is the correct answer. बात खत्म। ओ से क्यू की बात करते हैं, ओ यहाँ पर है और क्यू यहाँ पर है, लेकिन ओ और क्यू के रास्ते में क्या दिखाई दे रहा है? उल्टा सिंबल। उल्टा सिंबल का मतलब होता है हम अकेले उसके बारे में अकेला निष्कर्ष कुछ कर ही नहीं सकता। ओ और क्यू को लेकर एक और निष्कर्ष होता तो बात करते हैं, अदरवाइज फिलहाल हम इसको कट कर सकते हैं। That means correct answer will be only first follows, that means कि ओनली फर्स्ट हमारे पास कहां है? ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पर है। ऑप्शन में ध्यान रखिए, मिस्टेक मत कीजिएगा, कई बार ऑप्शन को के प्रेजेंटेशन में सवाल अगर इजी है तो ऑप्शन के प्रेजेंटेशन में लोग खेल जाते हैं ताकि आप गलती कर दे कहीं ना कहीं से। पांच सवाल में एक आध सवाल मिस्टेक कर दिया आपने, गए आप। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सेवनटीन आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन करते हैं जल्दी से, क्विक। ये सिचुएशन प्रेजेंट करता है आइदर और को, लेकिन देखना पड़ेगा कि क्या ये सच में आइदर और है। कई बच्चे गलती क्या करते हैं, अच्छा अच्छा ये तो जी और डी में लेस इक्वल यहाँ ग्रेटर, अच्छा ये तो आइदर हो जाएगा। ले रुक जाओ भैया, रुको जरा, सब्र करो, क्योंकि हमें जी और डी में देखना भी तो पड़ेगा ना कि उल्टा सिंबल है, बिकॉज उल्टा सिंबल जब होता है तो नो रिलेशन होता है, और उस सिचुएशन में हमें तीन सिंबल चाहिए होते हैं, तीनों सिंबल चाहिए होते हैं दो निष्कर्ष में। हमें दिखाई दिया जी यहाँ पर, डी यहाँ पर, रास्ते में उल्टा symbol, that means now we can say that this is either or, option number E is the correct answer for this question.
आराम से बेखौफ बोल सकते हैं हम लोग। क्या क्या ऑब्जर्व किया सिर्फ इसको आइदर बोलने के लिए, क्या पुष्टि करी हमने यहाँ पर कि क्या एक्सप्रेशन में क्या है, जो हमारा स्टेटमेंट है वहां पर जी और डी जिसके बारे में निष्कर्ष लिखा गया है और तीनों सिंबल प्रेजेंट किया गया है, क्या उसके बीच में वो उल्टा सिंबल कहीं भी रास्ते में है क्या? तो जी और डी के मध्य में उल्टा सिंबल दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आइदर हो जाएगा। Option number is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 18 आपकी स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है, क्विक। एक बात ख्याल रखना कि फॉर्म भरने की तारीख समाप्त हो चुकी है, तो अब आपके साथ जो यहाँ पर कंपटीशन में लोग दिख रहे हैं ना, ये लिटरली वही लोग हैं जो कंपटीशन में वहां भी दिखाई देंगे आपको, मतलब एग्जामिनेशन में। तो अब जो ठहर गए तो अच्छा नहीं होगा, तेरे ही इरादों की इमारतों पर तेरा कब्जा नहीं होगा, ध्यान रखना, तेरे ही इरादों की इमारतों पर तेरा कब्जा नहीं होगा। तो अब जो ठहर गए तो अच्छा नहीं होगा। आओ सवाल पे आते हैं। वी से जेड कंपेयर करना अपने को, यहाँ पर वी से जेड का मतलब है वी से यू, यू से जेड, और यू और जेड बराबर है, that means कि वी से यू जाने का मतलब है कि वो अपना हो गया काम। लेकिन वी से यू जाने में हमारा नॉर्मल मूवमेंट है और यहाँ पर लेस है, यहाँ ग्रेटर है, पहला कट कर दीजिए। डब्ल्यू से वी की बात करते हैं। डब्ल्यू से वी का मतलब है कि आप जैसे यू पहुंच गए तो आप डब्ल्यू से यू जाएंगे और फिर यू से वी आएंगे। मसला क्या है कि डब्ल्यू से यू और यू से वी का जर्नी जो होगा हमारा पूरा पूरा बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा, because W से यू भी आप चल रहे हैं, फिर यू से आप वी भी आ रहे हैं, लेकिन पूरी दिशा हमारे पास एक ही दिशा में है, बैकवर्ड मूवमेंट है, राइट टू लेफ्ट कह सकते हैं उसे आप। और दूसरी बात यह है कंसर्निंग सिंबल का डायरेक्शन एक ही है, लेस है, लेस इक्वल है, इक्वल है, आउटपुट will be less. लेकिन चूंकि हम उल्टा चल रहे हैं तो आउटपुट जो हमारे पास निकल के आ रहा है लेस, उसको रिवर्स कर देंगे, ग्रेटर हो जाएगा। ग्रेटर यहाँ पर है, that means ये सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर करेक्ट होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जिसमें लिखा गया है only second conclusion is true. बहुत प्यारा सवाल, छोटा सा कॉमा था, बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ा उससे। अब यहाँ पर एक कॉमा डाला गया फिर से सवाल में, सवाल नंबर उन्नीस आपके स्क्रीन पर, टाइमर ऑन, क्विक। चलें, यहाँ पर एक एलिमेंट कॉमन है। बहुत प्यारा सवाल, बहुत ही लाजवाब सवाल। क्यों? अब याद होगा उन बच्चों को जो चैंपियन बैचेस में या फिर कहीं भी फाउंडेशन पढ़ा है अगर आपने, तो फाउंडेशन में मैं हमेशा एक बात बोला करता हूँ सवाल डिस्कस करते समय, जब भी कभी दो निष्कर्ष में एक एक एलिमेंट कॉमन होना, जैसे यहाँ पर ओ और ओ कॉमन है, जब भी कभी निष्कर्ष में स्टेटमेंट छोड़ दीजिए, बस स्टेटमेंट बोलिए तुम जाओ तेल लेना अभी फिलहाल, बहुत महंगा है, तुमको टाइम लगाने में, पर यहाँ आओ मुद्दे की बात करो। यहाँ पर एक एक एलिमेंट कॉमन है, एक डिफरेंट है, बाकी सिचुएशन यहाँ पर जो है लेस और ग्रेटर इक्वल का ये दर्शा रहा है कि आइदर हो सकता है, मतलब बहुत ज्यादा उकसा रहा है ये ये उकसा रहा है आपको कि आइदर के बारे में सोचो आप, लेकिन थोड़ा थोड़ा कुछ चीजों को हाइड भी कर रहा है। किन चीजों को हाइड किया उसने, यहाँ पर एलिमेंट कॉमन नहीं दिया। हमारा दायित्व बनता है इस इस सिचुएशन में, इस परिप्रेक्ष्य में, इस सोचने का कि क्या L is equal to K दिया है क्या, तो दिया है, बात खत्म। Now this K can be written as L as well. इस L को हम K पढ़ सकते हैं या फिर इस K को L पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। L से O में देखना पड़ेगा आप क्या हो गया भाई, ये सिचुएशन हो गया आइदर का। क्या L से O में नो रिलेशन बन रहा है क्या? अगर ऊपर में नो रिलेशन बन रहा होगा L से O में तो इसको हम आइदर बेखौफ कह सकते हैं। देखते हैं, L से O का मतलब है कि L से आपको जाना पड़ेगा R। अब जैसे आप L से R चलना शुरू करो, उल्टा, अभी L से P पहुंचे पहुंचे उल्टा सिंबल दिखाई दे दिया। अब चुपचाप बेखौफ काटिए इसको जाके, option number E is the correct answer, either first और second follows. This is how you need to react in the question. हमेशा इस तरीके से रिएक्शन करना है, कॉन्सेप्चुअली इतना स्ट्रांग रहना है कि बहुत तीन पांच करना ही ना पड़े। तो बहुत मेहनत किए बिना भी काम जो होता है ना वो तब होता है जब आप कभी कभी टूट के एक बार मेहनत किए होंगे, कॉन्सेप्चुअली नॉलेज अपना ग्रैब करने में मेहनत किया है, ताकि बहुत बारीकी से सवालों को ऑब्जर्व कर सकें, देख सकें और बहुत ही आराम से सवाल को सॉल्व कर सकें। इस बात का ख्याल रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर उन्नीस डन हो चुका है। सवाल नंबर बीस आपकी बारी आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है और ये रहा एक सवाल हल्का सा पेज ज्यादा है, मतलब दो कॉमा डाल दिया गया सवाल में, ध्यान से। टाइम अप। सवाल में सबसे पहले डिमांड किया गया आपसे कि भाई सी और एच में बताओ क्या होगा, तो हमने कहा भाई सी और एच में यहाँ पर सी है, यहाँ पर हमारे पास एच है, पहुंचने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सी से अपने को के जाना पड़ेगा। सी से के जाओगे आप, फिर के से आप ई आओगे, फिर ई से एच पहुंचोगे। बहुत तगड़ा सवाल है ये, बहुत प्यारा सवाल है, मतलब इन द सेंस पिछले चारों सवाल के रेस्पेक्ट में ये सवाल थोड़ा अच्छा सवाल है, बिकॉज आपको बहुत कॉन्सेंट्रेशन देखना पड़ेगा, बिकॉज मूवमेंट बहुत कराया जा रहा है। सी से एच का मतलब है सी से आप जाओगे के, के से आप आओगे ई, उल्टा डायरेक्शन हो गया, लेकिन जहां उल्टा चल रहा है उसके सिंबल्स भी डिफरेंट डिफरेंट है, तो ये अपना ग्रेटर इक्वल जो होगा लेस इक्वल में तब्दील हो जाएगा। और फिर हमारे पास सी से आप, सॉरी सी से के गए, के से ई आ गए, अब ई से आप कहाँ जाओगे, फिर एच जाओगे। तो आउटपुट शुड बी यहाँ पर लेस, यहाँ पर लेस दिख रहा है क्योंकि सारा मूवमेंट अब हम नॉर्मल कर चुके हैं, तो पहला सही है। आर से के की बात करते हैं, आर यहाँ पर है, के यहाँ पर है, आर से आप जाओगे ई और ई से आओगे आप के, आर से ई जाओगे और ई से के आओगे। जहाँ मूवमेंट बैकवर्ड है वहाँ पे हमारे पास लेस और लेस इक्वल है, रिवर्स करेंगे ग्रेटर, ग्रेटर हो जाएगा, यहाँ पर ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में ग्रेटर होगा, यहाँ ग्रेटर है, ये भी सही है। That means correct answer will be both, option number A is the correct answer for this question. This is the question which can be asked in the PO examination of IBPS PO as well, SBI PO as well. अगर इनइक्वलिटी सवाल कोई पूछ रहा है अगर SBI IBPS PO तो उसके प्रीलिम्स में, तो ये सवाल उसके लिए बहुत ही अच्छा रेफरेंस क्वेश्चन होगा, मतलब यू कैन एक्सेप्ट इट, ठीक है ना। Now out of all this five question, ये जो पांच सवाल आपने पिछले किए हैं, इन पांचों के पांचों सवाल के रेस्पेक्ट में अगर देखा जाए तो ये सवाल जो है थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था, बाकी इसके अलावा बाकी सारे सारे सवाल आपके बहुत ईजी थे, ठीक है। क्लियर है बात? ओके, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़े। सवाल नंबर इक्कीस से पच्चीस आपके स्क्रीन पे आने वाला जो सवाल होगा सिटिंग अरेंजमेंट या पजल का सवाल होगा। शुरुआत करते हैं, देखते हैं। सवाल नंबर इक्कीस ये रहा आपके स्क्रीन पे और इसका हिंदी लैंग्वेज ये रहा स्क्रीन पे। सवाल में कहा गया है लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट की बात की गई है, ठीक है। ये रहा टाइमर, जल्दी से।
डन। हाँ बढ़िया सवाल है, सवाल बढ़िया है, मतलब मैं मना कहाँ कर रहा हूँ। ये सवाल थोड़ा सा पीओ टच दे रहा है मुझे। चलें शुरू किया जाए। आइए, सवाल में कहा गया आपसे कि भाई कुल मिला के आठ लोग हैं, eight person are there, eight person A B C D E F G H and they are sitting in a linear arrangement, मतलब कि एक रो में बैठे हुए हैं। Some of them are facing north, some of them are facing north, while some of them are facing south. ये सवाल जब भी हम लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट की बात करते हैं और उसमें मिक्स डायरेक्शन की बात होती है तो कहीं ना कहीं वो पीओ टच देता है, मतलब वो सवाल किसी भी पीओ परीक्षा के प्रीलिम्स में आपको नजर आ सकता है, जैसे कि RRB PO, SBI PO, IBPS PO. क्योंकि हम ये जो पढ़ाई करते हैं, ये जो तैयारी अभ्यास कर रहे हैं, ये नो डाउट कि फिलहाल हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है RRB PO Clerk, लेकिन ये तो तैयारी है because syllabus हमारा बिल्कुल सेम है, तो ये तैयारी हमारे बाकी परीक्षाओं में, बाकी जितनी बैंक की परीक्षाएँ हैं वही अभ्यास हर जगह काम आएगा। शुरुआत करते हैं। जब भी हम लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट की बात करते हैं, सिंगल रो बेस्ड क्वेश्चन की बात करते हैं, तो उसमें एक्सट्रीम एंड वाला क्लू सबसे इंपॉर्टेंट हुआ करता है। हमारे पास पहला क्लू यहां नजर आ रहा है, only two person sits between C and D, D who, D who sits at the extreme end of the row. लेकिन किस एंड की बात कर रहे हैं नहीं बताए गए, तो हमने कहा ठीक है भाई तुम मत बताओ, हम यहाँ पर एक बार डी यहाँ लिख लेते हैं, लेफ्ट अपने, अपने लेफ्ट हैंड साइड, और डी एक्सट्रीम एंड मान के यहाँ पे दो जगह छोड़ के हम यहाँ पर लिख देते हैं सी।
मतलब ये कि हमारे पास अगर ये एंड हो चुका है तो चार पाँच छः सात आठ। दूसरा सिचुएशन ये हो सकता है सर कि आप डी यहाँ रख लीजिए और दो जगह छोड़ के आपने सी यहाँ प्लेस किया और फिर आपने चार जगह यहाँ ड्रॉ कर लिया। ये चीजें हैं, ठीक है ना। डी सी डी सी, ये दो संभावनाएं हो सकती है। डायरेक्शन ऑफ ईदर डी और सी इज नॉट क्लियर, मतलब किसी का भी डायरेक्शन क्लियर नहीं है फिलहाल। हमारी कोशिश ये रहे कि अगला क्लू हमारा सी या फिर डी के हिसाब से बात कर रहा हूं, सी और डी के बारे में बात कर रहा हूं। देखते हैं यहाँ पर कौन सा क्लू ऐसा है। <clears throat> देखो एक बात ध्यान समझना, बोल रहा है कि both D and G faces same direction as H. हमारे पास एच का डायरेक्शन अगर मिल जाए तो शायद डी का डायरेक्शन तय कर लेंगे, लेकिन देखते हैं सी और डी से जुड़ा हुआ एक डी दिखाई दिया इसलिए हम पढ़ लिए इस क्लू को। फिलहाल इसकी आवश्यकता कुछ खास नहीं दिख रही मुझे। ई और ए का डायरेक्शन वैसा ही रहेगा जैसा कि बी का रहेगा। ठीक है भाई, देखते हैं हम इससे सी से या डी से जुड़ा हुआ बात ढूंढना शुरू करेंगे। यहाँ पर बोलता है कि both C and E are immediate neighbour of each other but both of them faces opposite direction to each other. E और सी जो है ना आपस में पड़ोसी हैं। इसका मतलब ये हो गया कि अगर ई और सी आपस में पड़ोसी हैं, दैट मीन्स, बहुत बढ़िया सवाल है यार ये, मतलब इन द सेंस ई यहाँ होगा या तो ई यहाँ होगा, इसमें ई यहाँ होगा बिकॉज नेबर बोला गया है, लेफ्ट राइट नहीं बोला गया है, ठीक है ना। एफ फेसेस नॉर्थ डायरेक्शन बोला है उसने कि F faces north direction, F हमारे पास नहीं है। B faces the same direction as F और बी वैसा ही डायरेक्शन देखेगा जैसा कि एफ। इसका मतलब ये हो गया कि आपका जो direction of E is equal to A is equal to, यहाँ देखो ई और ए का डायरेक्शन होगा और बी का डायरेक्शन जो होगा उसका डायरेक्शन आपका एफ का होगा, ये सभी कैसा होगा, नॉर्थ होगा। चलो कम से कम ये तो पुष्टि हो चुका है। A is equal to B is equal to E is equal to F, ये चार लोग कहाँ देख रहे हैं, नॉर्थ देख रहे हैं, और इसके जस्ट रिवर्स में आपका डी जी एच देखेगा। तो इसका मतलब डी जो है वो साउथ देख रहा है, ये तो कंफर्म कर सकते हैं हम लोग, डी साउथ देख रहा है। सी कहाँ देख रहा होगा, आई थिंक सी का नहीं पुष्टि हुआ, लेकिन ये कंफर्म है कि सी एंड ई आर, अच्छा सी और ई का डायरेक्शन जो होगा अपोजिट होगा अगर, तो हमारी सी कहाँ देख रहा है, साउथ देख रहा है, ये भी कंफर्म हो चुका है। बहुत बढ़िया है। मतलब इस सवाल में एक चीज तो उसमें सीखने को मिला हम लोगों को कि डायरेक्शन का ना, जो यहाँ पर दो कंडीशन दिया हुआ था लगातार, both D G D and G face same direction as H and both E and A face same direction as B, E and A face same direction as B, और यहाँ पर दे दिया है एफ फेसेस नॉर्थ। तो अगर एफ नॉर्थ फेस करता है because B faces same direction as F बोल दिया है, but the H face opposite direction, तो एच तो भैया ऐसे भी अपोजिट डायरेक्शन देखेगा बिकॉज आगे बोल दिया गया है। तो ये चार लोग अगर हमारे नॉर्थ देख रहे हैं तो ये चार लोग साउथ देखेंगे, डी सी और बाकी जो दो एलिमेंट बचे हुए हैं, ठीक है। So how come we can draw this thing, H sits third to the right of F. हम इस इसके हिसाब से ड्रॉ करते हैं, इस कंडीशन के हिसाब से ड्रॉ करते हैं। एफ के हिसाब से थर्ड राइट पे कौन बैठा हुआ है, एच बैठा हुआ है। एफ नॉर्थ देख रहा है तो भाई एफ ऐसे ही बैठेगा। इसी से शुरुआत करते हैं हम लोग यहाँ से, इस ब्लॉक से तो चलो ठीक कर दिया, लेकिन इस सवाल में कुछ कंडीशन ऐसे हैं जो कि आपको प्रेरित कर रहे हैं कि आप ऐसे सोचिए कुछ रैंडम अलग से। H sits third to the right of F and B sits second to the left of H, और एच का डायरेक्शन क्या है हमारे पास है, साउथ है।
इसके हिसाब से क्या बोला गया कि B sits second to the left of H, that means B will be coming here. तो आई थिंक मुझे लगता है फ्रेम तो यहाँ तैयार हो रहा है, आठ में से छह लोगों का फ्रेम तो यहाँ तैयार हो गया। अब चूंकि हमें मालूम है कि डी जो है वो नो एक्सट्रीम एंड पे होने वाला है, तो ये छह में से कोई ना कहीं कहीं ना कहीं एक जगह यहाँ बनेगा ही बनेगा डी को लेके। या तो डी आप यहाँ बनाइए तो सी यहाँ पे आ जाएगा, है ना, डी यहाँ बनाओगे तो सी यहाँ आएगा अल्टीमेटली, है ना, या तो फिर आप डी इधर बनाओगे तो सी यहाँ पे आ जाएगा। इस तरीके से होगा कुछ कहानी। So this is the way, मतलब ये मुझे लगता है कि इससे ज्यादा बेहतरीन अप्रोच ये वाला होगा सवाल को सॉल्व करने का, ठीक है ना। सो इस हिसाब से हमारे पास बहुत आराम से एलिमेंट्स मिल भी जाएंगे। और डी के हिसाब से हमारा डी और इसमें बताया गया था कि जो हमारा जहां भी आप सी ड्रॉ करोगे उसके बगल में आपका ई रखने का जगह होना चाहिए, ठीक है, हमारे पास जगह है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा चीज़, ठीक है ना। चलो, तो मुझे लगता है कि इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें इस अप्रोच का इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि इसका। इसको हटा देते हैं सवाल को सॉल्व करने के लिए, बिकॉज लास्ट में ना ये डायरेक्शन वाला बात क्लियर किया था, तो मैं बोलूंगा भाई ये सवाल मैं पहले बोल दिया आपको, ये सवाल जो है ना पीओ लेवल के एग्जामिनेशन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। क्या किया इस सवाल में, आ, <clears throat> हम इस फ्रेम को लेके आ रहे हैं, हमने एफ को ड्रॉ किया, चूंकि direction of elements is clear now, सबके डायरेक्शन क्लियर हो चुके हैं। तो एफ और एच के मध्य में हमारे पास दो लोग होंगे, एच साउथ देख रहा होगा, एच के सेकंड लेफ्ट में हमारे पास बी हो जाएगा। सिचुएशन ये कह रहा है कि भाई एक तरफ बढ़ा लो आप और यहाँ पे डी कर लो, डी के हिसाब से आपका गैप ऑफ दो में सी बैठेगा, सी और ई की डायरेक्शन जो होंगे सेम होने वाले हैं। उसने बोला इस एक सिचुएशन ये हो सकता है, दूसरा ये भी हो सकता है कि सर ऐसा क्यों ना करें कि हम इधर बढ़ा लें, बिकॉज उसने कहा है कि G is not an immediate neighbour of B. अब जी को रखने के हमारे पास जगह क्या बच रहा है, यही जगह बच रहा है, बिकॉज एक जगह यहाँ बढ़ाओगे तो जी किसी न किसी नेबर बन जाएगा इसका। लेकिन रफ्तार बहुत तेज है इस, इस अप्रोच से सवाल को सॉल्व करने का। फटाफट ऐसा कर सकते हैं कि एच यहाँ बिठाया, एक जगह छोड़ के आपने बी बिठाया, यही हो सकता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो आप ये भी कर सकते थे कि दो जगह यहाँ बढ़ा दो आप, यहाँ पे, इसमें क्या होगा, डी यहाँ पर बैठ रहा है, डी के हिसाब से दो जगह छोड़ के आपका सी बैठ रहा है, सी के हिसाब से आपका ई बैठ रहा है, जी यहाँ बैठ गया और बचा हुआ एलिमेंट आप दिखा दीजिए वहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं, सबका डायरेक्शन तय है ही, कोई दिक्कत नहीं है। सो ई और ए बचा हुआ है, ए यहाँ बैठा सकते हैं आप, सारे कंडीशन पढ़ लीजिए आप, डायरेक्शन तय हो गया तो सब कुछ ईजी हो जाएगा आपका, ठीक है ना। So A B E F, A B E और एफ का डायरेक्शन नॉर्थ है, बाकी सबका डायरेक्शन क्या है, साउथ है। एक बार सब लोग आंसर चेक कर लीजिएगा, सबका डायरेक्शन हो चुका है, ठीक है। बहुत बेहतरीन सवाल था यार, एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा प्लीज, ठीक है। H sits third to the right of F, ठीक है, एंड बी इज ठीक है, both C and E are neighbour but ठीक है, F is faces north, B faces same direction as F but opposite to A D है, ठीक है, परफेक्ट है, सब कुछ क्लियर है आपका। बहुत ही कम क्लू थे असली में, एक बार गौर किया आपने इस सवाल में, जो प्लेसमेंट करने वाला क्लू था ना उसकी संख्या देखो कितना कम है। बहुत स्मार्ट सवाल यार, I will take, I will say कि इस सवाल को आप सभी बच्चों को ना रेफरेंस के तौर पर रखना चाहिए इस सवाल को, बहुत ही प्यारा सवाल था ये वाला, बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन, ठीक है, क्लियर है, ठीक है।
क्लियर, डन, आगे बढ़े। चलो सवाल नंबर 21 से 25 डन। दैट मींस के बाद फिर से बारी होगा कि हम लोग कुछ रफ्तार बड़े सवाल करें, मतलब कि रैपिड फायर राउंड की बारी होगी फिर से। पाँच सवाल एक के बाद एक, देखते हैं कौन कौन सवाल आ रहा है। सवाल नंबर छब्बीस आपके स्क्रीन पे ये रहा, और आई थिंक सिलोलिज्म या कुछ ऐसा होना चाहिए, नहीं ये सवाल मिसलेनियस चैप्टर से है। सवाल नंबर 26, timer on, quick reaction, react करना है सवालों में जल्दी से। <clears throat> सवाल में कहा गया है if in each number 8 7 2 9 3 5 4 6 1 is added to each even digit and 2 is subtracted from odd digit, ऐसा किया जाए तो कितने ऐसे नंबर हैं जो रिपीट होंगे भाई साहब? तो अपने को करना पड़ेगा, प्रोसेस करना ही पड़ेगा आपको यहाँ पे, और कुछ नहीं कर सकते आप, हर जगह चालाक नहीं बनना चाहिए। तो one is added to even digit, that means हमारे पास यहाँ हो जाएगा <clears throat> 9, ये हो जाएगा आपका 5, ये हो जाएगा आपका 3, ये हो जाएगा आपका 7, ये हो जाएगा आपका 1, और ये हो गया आपका 3, ये हो गया आपका 5, ये हो गया आपका 8। इवन में क्या था, 1 ऐड करना है ना, तो 7 हो जाएगा ये 7। 7 रिपीट किया, 3 रिपीट किया, 5 रिपीट किया। 3 is the correct answer, option number 4 is the correct answer. Confirm कीजिएगा एक बार सब लोग, ठीक है ना, परफेक्ट है। चले आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 27 आपके स्क्रीन पे है। <clears throat> ये सवाल आपके alpha numeric symbol series chapter से दिख रहा है। सवाल नंबर 27, टाइमर ऑन, क्विक, जल्दी से, टाइम अप। देखो बहुत सिंपल बात है, उन्होंने कहा how many, how many such numbers, उन्होंने ये कहा आपसे कि टारगेट करो नंबर्स को, नंबर्स टारगेट कर लिया आपने, which is preceded by alphabet, पहले अल्फाबेट चाहिए, बाद में क्या चाहिए, सिंबल। हमने हमेशा क्या सीखा है कि जब भी सवाल में लेटर्स का, नंबर्स का और सिंबल का जिक्र होगा, हम सिंबल के आधार पर सवाल को सॉल्व करेंगे। सिंबल के पहले देखेंगे नंबर है क्या, सिंबल के पहले नंबर है क्या नहीं, सिंबल के पहले नंबर है कोई मतलब नहीं बनता, सिंबल से पहले नंबर होना चाहिए, सिंबल से पहले नंबर लेटर है काउंट करेंगे, सिंबल से पहले नंबर लेटर है काउंट करेंगे, सिंबल से पहले नंबर है लेकिन लेटर नहीं है, सिंबल से पहले नंबर लेटर है काउंट करेंगे, सिंबल से पहले नंबर नहीं हटा दिया। 3 is the correct answer, option number 1 is the correct answer for this question, जिसमें लिखा गया 3। I hope idea is clear, ठीक है ना। फॉलोड बाय सिंबल बताया गया था, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 28 आपके स्क्रीन पे ये रहा, टाइमर ऑन करते हैं क्विक।
चलें। So which are the following alphabet is ninth from the right end of the series. अब ये तो डायरेक्टली आपको अल्फाबेट काउंट करना है, ध्यान रखना। यहाँ पे क्या बोला है, अल्फाबेट। ये सवाल जितना मासूम दिख रहा है ना उतना मासूम है नहीं। इस सवाल में अमूमन बच्चे गलती करते हैं, मतलब भयंकर गलती करते हैं, बिकॉज जो एलिमेंट काउंट कर लेते हैं। नाइन्थ अल्फाबेट बोला गया, ध्यान रखिएगा, तो तीन चार पांच छह सात आठ और ये रहा आपका नौ। L is the correct answer. Option में हमारे पास एल कहीं पे है क्या? राइट साइड से बोला था ना, हाँ राइट साइड से हमारे पास नाइन्थ एलिमेंट बोला गया था, तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, ठीक है। That means correct answer will be option number fifth, that is none of this. ठीक है ना, क्लियर है, none of this the correct answer for this question. Alphabet बोला गया था राइट साइड से, ठीक है। सवाल नंबर <clears throat> उनतीस आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है, क्विक जल्दी से। नन ऑफ दिस आने पे दोबारा क्रॉस चेक करना पड़ता है। <laughs> श्रृंखला वाले में तो खैर होता है यार ये चीज, <clears throat> लगता है कुछ मिस तो नहीं कर गए, एक आध लेटर आगे तो नहीं बढ़ गए थे। चले, how many such alphabets, that means मान लो ये अल्फाबेट है, preceded by those number which are preceded by symbol. अच्छा अच्छा अच्छा, alphabet which is preceded by, which is preceded by those numbers which is preceded by symbol. नहीं मतलब ये तो आ, <clears throat> बहुत बढ़िया में ही प्रेजेंटेशन कर दिया सवाल का। सिंबल्स के पहले जो प्रीसीड होंगे, ऐसे कितने नंबर हैं जो कि सिंबल से, ऐसे कितने नंबर हैं जो कि अल्फाबेट के द्वारा प्रीसीड किए जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले वो नंबर जो होंगे सिंबल से द्वारा प्रीसीड किया जा रहा है। कुछ तो मतलब ट्विस्टेड है ये सवाल, ठीक है, बढ़िया है, लेकिन हम इसको ऐसे चेक कर रहे होंगे, सिंबल से पहले नंबर, सिंबल के बाद अल्फाबेट, ऐसे कर लेंगे। सिंबल के पहले नंबर हमारे पास है क्या? सिंबल के पहले नंबर चाहिए, सिंबल के पहले नंबर हमारे पास नहीं है, सिंबल के पहले नंबर है लेकिन बाद में अल्फाबेट नहीं है, सिंबल के पहले नंबर है और बाद में अल्फाबेट है वन, सिंबल के पहले नंबर है और बाद में अल्फाबेट है टू, सिंबल के पहले नंबर है बाद में अल्फाबेट है थ्री, सिंबल के पहले नंबर नहीं, that means three is the correct answer, option number five is the correct answer for this question. इसमें लिखा हुआ है थ्री। बात समझने पर ध्यान से, ये सवाल मैंने क्या, मैं खुद भी मतलब इस सवाल में थोड़ा स्लो हुआ, आप मैंने स्लोली ऑब्जर्व किया, तो स्लो नहीं हुआ, स्लोली ऑब्जर्व किया, मतलब थोड़ा सा ऑफ कोर्स हमें वापस री रीड करना पड़ेगा सवाल को, पढ़िएगा ध्यान से। बोला गया how many such alphabets are there, ऐसे कितने अल्फाबेट हैं, which is preceded by, which is immediately preceded by बोलता ना अगर, तो हम यहाँ पे सवाल को गलत कह दिए होते। उसने कहा विच इज प्रीसीडेड बाय, इसके पहले क्या होना चाहिए, नंबर होना चाहिए वो, लेकिन वो नंबर कौन सा होना चाहिए, लेकिन number those numbers which is preceded by symbol, लेकिन ये नंबर वो होना चाहिए जो प्रीसीड करना चाहिए सिंबल से, मतलब कि ऐसा सीक्वेंस बनना चाहिए। बहुत ही बढ़िया यार, बहुत बढ़िया सवाल, बहुत बहुत प्यारा सवाल। नंबर थर्टी टू थर्टी फोर आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन करते हैं, और ये सवाल मैं चाहूँगा कि आप लोग होमवर्क के तौर पे कर लीजिएगा प्लीज़, मतलब ये सवाल होमवर्क के तौर पे कर लीजिएगा। This is my request to everyone because time का थोड़ा सा आ, कमी है। ये सवाल होमवर्क कर लीजिएगा प्लीज़। सवाल नंबर थर्टी टू थर्टी फोर homework के तौर पे कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पर सवाल नंबर थर्टी फाइव भी आपके लिए होमवर्क रहेगा। दो सवाल बस होमवर्क दे रहा हूँ। और प्लीज़ जो होमवर्क में क्वेश्चन दिया करता हूँ ना, उसको हल्के मत लीजिएगा। उस सवालों को सॉल्व करके आप इस वीडियो कमेंट पर जरूर बता दीजिएगा कि भाई करेक्ट आंसर क्या है, करेक्ट सीक्वेंस क्या है, जो भी सवाल होगा, ठीक है। इस सवाल में आपके पास ऑप्शन बताना है सिर्फ आपको, option number A B C D जो भी है, one two three four five जो भी बता सकते हैं बता दीजिएगा। बाकी आज की बातें यहीं रखेंगे। और ऑफकोर्स अभी भी ये बैच के बारे में बता दूं मैं आपको फिर से आपको कि भाई अभी भी वक्त है, because form भरना समाप्त हो चुका है। अभी भी आप सोच रहे होंगे सर कहाँ से पढ़ाई करें क्या करें, तो ऑफकोर्स बैंक महापैक उस पर डबल वैलिडिटी आज चल रहा है, मतलब शुरू हुआ है, तो आप डीवी का फायदा उठा सकते हैं। और बैंक महापैक जो बैंक महापैक है, महापैक है एमएमपी नहीं बीएमपी, एमएमपी क्या होता है, बीएमपी। सो ऑफकोर्स ये जो बैंक महापैक है, इस बैंक महापैक की सुविधा ये होती है कि ये बैच तो होगा ही होगा, रैंकर्स बैच जो मेंस का स्पेशल बैच है वो भी इस बैंक महापैक में होता है। जो आरबी वाला जो बैच भी दिखाया हमने प्रीलिम्स का, उसमें प्रीलिम्स और मेंस वो सारी चीज़ें उसके अंदर होती हैं, प्लस टेस्ट सीरीज भी होती हैं और ई बुक्स भी होती हैं। हार्ड कॉपी आपको अलग से लेना पड़ता है, लेकिन ई बुक्स उसके अंदर होती हैं, ठीक है ना। चलो, सो आप इसके लिए रेफरल कोड इस्तेमाल कर सकते हैं वाई वन डबल एट, जिसका इस्तेमाल करके आप यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब कर सकते हैं महापैक पे। आज डबल वैलिडिटी, उसमें फायदा उठा सकते हैं। और अगर कोई ई बुक्स या सॉरी आपको कोई हार्ड कॉपी मंगवाना हो या फिर कोई टेस्ट सीरीज अलग से लेना है तो ऑफकोर्स वाई वन डबल eight के साथ एस का इस्तेमाल कर सकते हैं। साइन ऑफ करता हूँ, thank you so much, bye, take care, study well, blessings. Next class में मैथ्स का मतलब शांतनु सर का कोशिश।